बिहार में इस समय नगर परिशद, नगर निगम और नगर पंचायत का चुनाब हो रहा है इसी करी में आज हमारी टीम बेनी पूर आप पहुँची जहां पे चल रहा है नगर परिशद का चुनाब हमारे बीच एक परत्यासी है जो मुख पारिशद का चुनाब लग रहा है बेनी पूर नगर परिशद चेतर से तो आएए जान लेते हैं क्या कुछ मुद्दा है जो चुनाबी मैदान में उत्रे है सुखदेब मुखिया इस बार चुनाबी मैदान में उत्रे है आप चुनावी मैदान में उत्रे, क्या सोच करके आप चुनावी मैदान में आए? मैं सोच करके यही हा, सबसे पहले मै जनता मुफ जैसे परणाम चाफू करूट करूँगा कि अपना करमत चुने, उसके बाद मेरा जो ब्रन है, मेरा जो नजर्यार देखे मार्टर में मिल रहा है गॉंगामें हर मुहला में वह इस तरह है कि अगर रोट तो है लेकिन ऐसा रोट बना झाया कि घर नीचे चला गया इस पर मेरा फोकस है मतलब कि सरके है लेकिन सरके जैसी बननी चाहिए वैसी नहीं है हाँ नाला है उसका निकासी नहीं है इस पर मैं ज्यादा ध्यान इस पर दिया हूँ ठीक है आज गाउं की यह वह इस्टीची है कि अगर गुजरीगा ना तो चपल तो कि पैदल तो क्या चपल पर भी नहीं जा सकते आप जी सर कुल 29 वाट है आपके छेत्र में 29 वाट में क्य क्या क्या समस्या आपको नज़रा रहा है यहां समस्या की बाद जब धनिबाद आपकी जो ऐसा सवाल किया आपने मैं जहां भी जा रहा हूं कीचर ही कीचर ने ज़रा रहा है जब जाता हूं ना मारे फिल में यहां तो पाउं को कप्रा समेट कर जाना पड़ता है नाला ना बाला भी बना ऐसा जहां नहीं है एक नालह मरा निकासी नहीं है बिजली है पोल है बालब नहीं है बालब है फ्यूज है ठीक यह सवायàoगने लिसे अध्याम से निकालती है साधी करते हैं जो इसे अमीर कले की पैसे वाले की वह सोचना पड़ और ता पापुजी हमको कहां स सबसे पहले मैं अपना जो ध्यान रखाऊं कि दलीत मजदू जो है उनके बच्चे जो पैसे वाले हैं वो तो जाते हैं स्टेडियम मौर्णिवाक के लिए ठीक है लेकिन दलीत के बच्चे कभी खेल नहीं पाते हैं मैं हर संबब प्रियाश करूगा हम एट के सिर्डियम माइदान बना जाए बना दलीत के लिए क्या यह संभाव है आप सोच सकते सर शंभार यह मौहिया कराना प्रियाश सरकार से में करूगा मिंति करूगा जालीत बह्याएं बच्चे के लिए खेल्वाल मैदाण चाहिए कुल 16 पर्तियासी है जो चुनावी मैदान में हैं आपके साथ और भी 15 पर्तियासी है आपको मिला करके 16 पर्तियासी सभी अपने अपने तरीके से जनता के सामने अपनी बात को रख रहे हैं फिर आपके ही बात पर लोग क्यों विश्वास करेंगे इसलिए सर आज हम यही सोचा है अगर कोई किसी जनता ने जनता ने सोचा कि हमें इन यह चुना है चुना है सेबक चुना है हम सेबा भाब रखना चाहिए सेबा भाब का मतलब हो कि सेबक और सेबब बनकर फिल में आना चाहिए और सेबक जितने के बाद आज नहीं चाह लग रहा है पंद्रह जो परत्यासियं वो सेवक नहीं, नेता बन कर क्या रहा है नेता बन कर रहा है, अभी तक सेवक बन कर नहीं, मैं वादा करता हूं जनता समाज से कि मैं सेवक बन कर रहूँगा ठीक है चलिए चुनाब आप जीत जाते हैं आपको 29 वार्ट की जनता ने मौका दे दिया और आप मुख पार्षद बन गए मान लेते हैं तो मुख पार्षद बनने के बाद सबसे पहले वो कौन काम करेंगे जिससे पूरा समाज जूज रहा है परिशान है आपको लगता है कि सरकार का जो प्रोजेक्ट है जो सरकार का योजना है वो धरातल पे नहीं उतर पाता है किरें साफ से अपिल करेंगे अपना प्रत्यासी अपने पावर इम यह फंसल करेंगे डेने संध। सबसे बड़ी पावर्द जनता होती है ठीक है जानता से यहीं निवेदर करूगा कि अपना पावर्द को समझे और हमेरे अगर हो तो के पार करें यह थे हमारे बीच सुखदेव मुख्या जो मुख पारशत का चुनाब बेनी पूर नगर परिशत्चेतर से लड़ रहे हैं व कितना भरोसा करती है वैसे सभी परतियासी अपने तरीके से अपने बात को रख भी रहे हैं सुखदेव मुख्या ने कहा है कि सबसे पहले दलीतों के लिए प्लेग्रॉंड की वेवस्था कराना मेरी पर्थम प्रात्मिक्ता होगी उसके बाद इन्होंने कहा है कि सरकार का जो भी प्रोजेक्ट है या ड्रीम प्रोजेक्ट है वो ध्रातल पर क्यों नहीं उतर पाता है इसके लिए मैं तत्पर रहूंगा जनता ने मौका दिया तो मैं इसके लिए पूरा-पूरा पर्यास करूंगा अब देखना यह है कि 2900 वार्ड की जनता इनके बाद भी कितना पिस्वास और कितना भरोसा करती है